दोस्तों हमारे पास है 24 इंच का एलजी कंपनी का यहाँ पर टीवी आया है रिपेयर होने के लिए। अब इसमें जो फॉल्ट है दोस्तों one time blink का फॉल्ट है, यानी दोस्तों वन टाइम हमारा रेड कलर का एलईडी ब्लिंक करके बंद हो जा रहा है, पूरी तरह से डेड पड़ा है। तो चलिए दोस्तों आज हम इसको रिपेयर करते हैं। वैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका चार्जर है 19 वोल्ट का दोस्तों चार्जर यहाँ पर देख सकते हैं 19 वोल्ट, और यहाँ पर देख सकते हैं वन पॉइंट सेवन एम्पियर। तो हमारा 19 वोल्ट का अडाप्टर है। चलिए यहाँ पर मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ कि दोस्तों हमारा ये कैसे ब्लिंक कर रहा है और ऑन वगैरह हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं आज दोस्तों शॉप पर ही अपने इसको रिपेयर कर रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर आपको लाइव यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर चार्जर है, यानी जो इसका अडाप्टर 19 वोल्ट का। यहाँ पर दोस्तों बैक साइड में यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैं इंसर्ट करता हूँ। तो यहाँ पर इंसर्ट करने के बाद चार्जर को मैं बोर्ड में कनेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पर आप एलईडी पर ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पर जहाँ पर दोस्तों पावर का सिंबल बना है, देखिए one time blink हुआ बंद हो गया। तो यही हमारा प्रॉब्लम है, one time blink करके दोस्तों बंद हो जाता है, ना ही दोस्तों इसमें लाइट वगैरह कुछ भी नहीं आता है। तो चलिए आज इसको हम रिपेयर करते हैं। एक बार मैं आपको और दिखाता हूँ। देखिए आप एलईडी पर ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पर। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों मैं क्या करूँगा, टीवी को ओपन करूँगा। देखिए टीवी को कैसे ओपन करते हैं, देखिए यहाँ से आपको ओपनर लेना है और पीछे की साइड ना यहाँ से देखिए आपको हल्का हल्का प्रेस करके हटा देना है। इसमें दोस्तों लॉक लगा रहता है तो ये आसानी से निकल जाता है। जैसे यहाँ पर मैंने देखिए यहाँ पर इसमें लॉक लगा था, तो आपको बहुत ही दोस्तों सावधानी से निकालना है, वरना सो पैनल भी इसका ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए मैं बैक साइड से इसको निकाल लिया। अब देखिए ज़्यादातर अगर इस प्रकार का फॉल्ट है ना, तो यहाँ पर देखिए इसमें एक प्रोसेसर लगा रहता है, एल जी ई करके यहाँ पर दिया है, इसमें इकतालीस अड़सठ, तो ये प्रोसेसर है। चलिए इसको मैं कैसे रिपेयर करूँगा, यहाँ पर अब मैं आपको लाइव प्रूफ यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं प्रोसेसर को हीट करूँगा। तो यहाँ पर हीट करने के आपके पास एस एम डी होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर ये पूरी तरह से हमारा डेड पड़ा है, तो वैसे इस प्रकार का फॉल्ट है ना, तो प्रोसेसर से फॉल्ट आता है। तो चलिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ से देखिए हल्का सा मैं यहाँ पर सबसे पहले पेस्ट अप्लाई करना है, जो दोस्तों प्रोसेसर दिख रहा है ना। तो यहाँ पर देखिए अपने शॉप पर इसको लाइव रिपेयरिंग यहाँ पर कर रहे हैं। और इस प्रकार का दोस्तों जब भी दोस्तों फॉल्ट आए तो आप प्रोसेसर को हीट करेंगे तो हमारा जो दोस्तों टीवी है वो ऑन हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, यानी एक घंटे दो घंटे चलेगा, यानी ख़राब हो सकता है, कोई गारंटी नहीं है। तो यहाँ पर मैंने एस एम डी का दोस्तों हीटर फुल कर लिया, एयर को मैंने चार पर रखा और यहाँ से ना देखिए यहाँ से मैं थोड़ा सा हीट करूँगा। तो यहाँ से पेस्ट अप्लाई करने के बाद हीट करना है।
देखिए यहाँ पर इस प्रकार से आपको हीटर करना है। देखिए यहाँ पर चारों तरफ दोस्तों घुमाना है, ज़्यादा दोस्तों हीट नहीं देना वरना दोस्तों यहाँ का प्रिंट वगैरह उखड़ सकता है। तो यहाँ पर आप वीडियो में बने रहें, लाइव आपको चेक करके दिखाएंगे दोस्तों कि हमारा ऑन हो रहा है कि नहीं यहाँ पर। क्योंकि दोस्तों ऐसा फॉल्ट आए तो आप प्रोसेसर को हीट करेंगे और दोस्तों जो टीवी है वो हमारा ऑन हो जाएगा, लेकिन दोस्तों ये ज़्यादा नहीं चलता है। यानी दोस्तों ये दोस्तों तरीका हमारा काम नहीं करेगा, ये ऑन तो हो जाएगा लेकिन दोस्तों काम नहीं करेगा, यानी ख़राब हो सकता है। तो इसमें आप बोर्ड डालेंगे तो हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों अगर प्रोसेसर भी आप अगर आप चेंज करते हैं तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों ये चलेगा नहीं, क्योंकि दोस्तों मैंने चेंज करके भी देख लिया हूँ, नहीं चलता है। तो या तो दोस्तों आप इसमें यूनिवर्सल बोर्ड डाल दें या तो दोस्तों यहाँ पर इसमें सेम बोर्ड डाल दें, तभी दोस्तों आपका काम बनेगा। वरना दोस्तों इस प्रकार से जो भी दोस्तों मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ ना, ऐसे आपका टीवी चलेगा नहीं, हंड्रेड परसेंट चलेगा नहीं, क्योंकि दोस्तों ज़्यादातर हमारा प्रोसेसर जो दोस्तों ख़राब हो जाता है, करप्ट हो जाता है, जिस कारण हमारा यह वन टाइम ब्लिंक का फॉल्ट आता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने प्रोसेसर को अच्छे से यहाँ से सभी जगहों को यहाँ पर क्लीन कर लिया। देखिए इस प्रकार से आपको कॉटन लेकर क्लीन कर देना है। तो यहाँ पर क्लीन करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ, यहाँ पर चार्जर को कनेक्ट करूँगा। देखिए इस प्रकार से हमारा क्लीन हो गया। अब यहाँ पर मैं अडाप्टर लेता हूँ। देखिए यहाँ से हमारा बारह वोल्ट का पोर्ट दिया रहता है, तो उन्नीस वोल्ट का हमारा अडाप्टर है, एलजी कंपनी का दोस्तों टीवी के साथ ही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं उन्नीस वोल्ट। तो यहाँ पर मैं बोर्ड में लगाता हूँ, सीरीज बोर्ड में मैंने कनेक्ट किया और यहाँ से इसका जो कनेक्टर है यहाँ से मैं इसको इंसर्ट कर दिया। चलिए मैं देखता हूँ, देखिए यहाँ पर एलईडी हमारा ब्लिंक करने लगा रेड कलर का, यानी हमारा थ्री टाइम एलईडी ब्लिंक किया। तो यहाँ पर देखते हैं, देखिए यहाँ पर नो सिग्नल करके आ गया एचडीएमआई पर, और यहाँ पर दोस्तों जो हमारा टीवी है वो ऑन हो गया। देखिए यहाँ पर नो सिग्नल करके आ गया, देख सकते हैं लाइव दोस्तों। तो देखिए इस प्रकार से फॉल्ट आए तो ऐसे आप रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये मैं आपका लाइफ टाइम नहीं बताऊंगा, यानी दोस्तों ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। तो आप अगर ऑन करना चाहते हैं तो आप ऐसे ऑन कर सकते हैं, लेकिन परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। या तो आप इसमें बोर्ड डाल दीजिए या दोस्तों आप यूनिवर्सल बोर्ड डाल सकते हैं। अगर आप कमेंट करते हैं दोस्तों तो मैं आपको यूनिवर्सल बोर्ड इसमें फिटिंग करना बता दूंगा कि आप यूनिवर्सल बोर्ड इसमें कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो आप अगर कमेंट करते हैं तो मैं ज़रूर उसको वीडियो बनाऊंगा। तो देखिए प्रोसेसर को मैंने यहाँ से हीट कर दिया, तो यहाँ पर जो टीवी है वो हमारा ऑन हो गया। लेकिन दोस्तों हो सकता है एक घंटा चले, दो दिन चले, तीन दिन चले, चल भी सकता है, नहीं भी चल सकता है, कोई गारंटी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैं अपने शॉप पर ही वीडियो बना रहा हूँ और यहाँ पर एक इंजीनियर बैठा है देखिए यहाँ पर, और वहाँ पर कैमरा वगैरह लाइव चल रहा है यहाँ पर। तो काम सीखने के लिए हमारे कुछ भाई आते हैं तो मैं उनको काम सिखाता हूँ दोस्तों। तो देखिए आज का वीडियो था दोस्तों, वो भी हमारे शॉप पर ही वीडियो शूट कर लिया।